बात करतें बहुती critical challenge के बारे में कुछ देर पहले हम लोग जो बच्चों के बारे में बात कर रहे थे हम लोग modern lifestyle related challenges के बारे में बात कर रहे थे आज कल के गमाने में बच्चों का basically क्या-क्या lifestyle challenges देखा जाता है अब हम लोग अगर बात करेंगे और एक critical lifestyle challenge के बारे में उसका ना है musculoskeletal pain simple तरीके से third और आप लोगों को ये मैं बता दू कि general population में ये देखा जाता है लगभग 47% of general population generally affected होता है through musculoskeletal pain तो आप मुझे पूछेंगे ये musculoskeletal pain के क्या होता है बहुत है simple musculoskeletal pain का मतलब होता है आपका muscle या आपके हड़ी या ligaments, tendons या nerve में आप अगर कोई pain फिल करेंगे वो आपका localized pain भी हो सकता है कोई एक जगा पे हो सकता है या पूरा body भी हो सकता है फिर से बता रहा हूं musculoskeletal pain जो होता है बहुत simple तरीके से अगर आप समझना चाहते हैं हमारे muscle, bones, ligaments, tendons या nerve में जो दर्द होता है वो एक जगा पे हो सकता है या सिमित हो सकते है एक जगा पे या तो हो सकता है आपका पूरा के पूरा body में अब आप मुझे पूछ सकते हैं कि चलिए musculoskeletal pain के बारे में तो पता चल गया कि exactly है क्या होता क्यों है what is that यह हो गया why reason why clear होना बहुत जरूरी जैसे हम लोग बात करते हैं कि मोधी के बिजनस में why clear होना बहुत जरूरी है वैसा ही यह musculoskeletal pain exactly why क्यों होता है आए जान लेते हैं बहुत है simple है मालेच आप एक sports person है तो उस time पर जो चोड लगता है उसके कारण भी हो सकता है poor posture मालेच आपका सो ना ठीक नहीं आप जिस तरीके से जिस पॉस्चर में सोए है जिस पॉस्चर में बैठे हुए शिट में उसके कारण दर्ड हो सकता है जब prolonged weight rest दिया जाता है ठीक है during illness य यह musculo skeleton pain आ सकता है not only that हड्डियों में अगर सूजन होता है muscle में सूजन होता या कोई भी body के अंदर जो soft tissue होता है उसमें अगर inflammation सूजन होता है इसके कारण ही हो सकता है आपका bone injuries जो है या fractures है bone dislocation उसके कारण हो सकता है different arthritis like gout, osteoarthritis, rheumatoid arthritis यह सारे के सारे problems ने देखा जाता है यह जो diseases होता है इसमें pain हो सकता है बढ़ सकता है तो हम लोगों ने जान लिया कि muscular skeletal pain exactly क्या है और कारण इसका क्या है क्या कारण के लिए होता है लिए कारण जानना ही तब कुछ नहीं होता है उसके साथ साथ यह भी जानना चाहिए कि इसमे side effects क्या होता है हमारे life में side effect यह होता है कि basically अगर किसी का यह pain होता है तो उनका शरी में बहुत जादा दर्द होता है तो वो भूब नहीं कर पाते हैं लोगों के उपर dependent होना पड़ता है उन लोगों को तो इसमें problem जो देखा जाता है total quality of life reduced होता है because किसी के शरी में मालीजे बहुत ज़्यादा डर्द हो रहा है और उनको आज एक बहुत important काम है मालीजे कोई prospecting करने के लिए जाना है बहुत ज़्यादा pain हो रहा है तो उसमें वो जान नहीं पाएंगे उनको restrain ना पड़ेगा तो एक emotional I mean stress आएगा like stress आएगा और mood भी खरा इसके उपर dependent नहीं होना चाहते है तो इस situation में दढ़ के कारण उनका उतना बैठना चलना प्यंदा बंध हो गया है और उनको depend करना पड़ रहा है किसी दूसरे के ऊपर तो इसके कारण उनके life makes stress आएगा और उनके mood के ऊपर भी bad effect या honey कारण effect आएगा तो finally जो देखा जाता है that is it actually reduce it actually has the adverse adverse effect on quality of life यह quality of life को reduce करता है correct adverse effect देखा जाता है generally so with a brief round of applause I'd like to introduce a magic product जिसका नाम है modi care will pain oil जो आपको यह सारे के सारे different different जो musculoskeletal pain मैंने बोला उसका कारण बोला वो सारे के सारे problems का आपको आपको रिलीव चाहिए तो pain reliever के हिसाब से यह product हम दो patient ही सकते है excellent product और यह product सब को दे सकते हैं excellent product सब को दे सकते हैं यह बहुत अच्छी तरीके से pain stiffness और inflammation के हाथ से हम लोगों को बचाता है अभी आप अगर मुझे पूछेंगे कि exactly यह product कौन-कौन सी pain में हम लोग recommend कर सकते हैं आप cervical spondylolisis spot boss अरे लोग मुझे पूछते है spondylolisis में क्या हम लोग इसको recommend कर सकते हैं मैंने already इस प्रोड़क्ट टा launching session किया है पहले तो इक सवाल आया था तो हम लोग यह product दे सकते हैं जो आज हम लोग आप लोगों के लिए launch कियें जिसका नाम है बहुत ही एक painful situation है बहुत ही painful situation जैसे माली जिए मैं इस हाथ को ऐसे उठा रहा हूं करेक्ट ऐसे उठा रहा हूं तो मेरा यह जो शोल्डर यह नॉर्मल है नॉर्मली मूप कर रहा ह frozen shoulder में क्या होता है इतना दूर तक उठाने के बाद आप आगे उठानी पाएंगे यहाँ पे lock हो जाता है बहुत ही critical situation बहुत ही painful situation होता है जो आप सिर्फ और अगर physiotherapy करेंगे तो आपको थोड़ा बहुत आराम देगा तो अगर कोई आपको बोलेंगे कि और भी अगर आराम arthritis में दे सकते हैं osteoarthritis जो भायानक pain होता है उसमें आप glucosamine recommend कर रहे हैं क्रील ओयलिया तर्मरिक दे रहे हैं calcium complex दे रहे है फ्लैकसल recommend कर रहे हैं उसके अलावा अगर आप कोई और product देना चाहते हैं pain से राहत मिलने के लिए तो हम लोग use कर सकते हैं body care well pain oil उसके अलावा different different ज musculo skeletal pain मैंने बोला सारे के सारे जगा पे आप लोग use कर सकते हैं मेरे पास एक सवाल आया था कोई जगा कर गट चाता है कट होता है तो वो जगा पे जो दर्द होता है infection होता है वो सब जगा पे हम लोग recommend कर सकते हैं वो ये सब pain के लिए निए वो musculo skeletal pain जिसका जिकर मैंने कहां कहां पे इसको हम लोग यूज करते हैं लेकिन उससे पहले हम लोग ये जान ले कि इसमें exactly क्या-क्या है जिसके कारण आप ये प्रोड़क को और भी अच्छे तरीके से लोगों के सामने present कर पाएं इसमें कुछ potential या Ayurvedic Oils है, seven herbal ingredients है इसका जो बहुत ही अच्छे तरीके से हम लोगों को joint mobility and flexibility प्रोड़क करता है तो कुछ-कुछ इसमें herbs है जिसके बारे में आप लोग सुनें कुछ-कुछ herbs शायद आप लोग के लिए नया हो, हर एक herb कर नर्व, हर नाम और उसका respective benefit में आप लोगों को बत मदद करता, swelling, जो सूजन होता है, उसको कम करता, osteoarthritis में, basically आप लोग हमेशा जान लीजिए, swelling या सूजन के कारण maximum pain होता है, तो हम लोग अगर सूजन को कम करते हैं, सूजन कम होने के कारण pain कम होता है, तो यह गंदपुरा oil basically जो एक pain reliever है, क्यों? क्योंकि यह pain को reduce करता है और swelling को कम करता है, यह product बहुत ही बड़ी आतरीके से हमारे swelling को कम करने के लिए हम दो दे सकते हैं, इसमें है तेल अपढ़ना oil, जो basically एक analgesic के तरह काम करता है, मतलब pain को relieve, pain से हम लोगो राहत प्रोवाइड करता है, इसका relieving effect है, और number two, बहुत सारा जगा पर आप देखेंगे pain के कारण, वो जगा थोड़ा सा heat generate होता है, गरम हो जाता है, उसको भी कम करता है, बहुत सरे लोगा body में temperature भी आ जाता है, pain के कारण, इसको कम करने में oxygen protection प्रोवाइड करता है, मतलब हमारे शरीर को free radical damage के हाथ से बचाता है, just like inlet और inflammation या सूजन या swelling को कम करने में मदब करता है, long oil होने के कारण, हमारा joint में जो stiffness आता है, उसको दूर करने में मदब करता है, बहुत ही effective है, gout जो होता है, a kind of arthritis, उसमें बहुत अच्छा काम करता और muscle soreness झो होता है, हम लोगर जो sports range के बारे में बात करते हैं, हम लोग quiénессon centre के बारे में बात करते हैं, तो muscle recovery के लिए हमारे पास है, sport range of products, लेकिन अगर हम लोग pain से राहत चाते हैं, तो हमारे पास, मतलब muscle soreness को, अगर हम लोग चाते हैं, उसके कारण जो दर्ध होता है, उ उसके बाद इसमें है निर्गुंडी ऑइल जो बेसिकली जॉइन पेंट से राहत प्रोवाइट करता है और मसल स्पैसम से बहुत बढ़िया तरीके से ये राहत देता है मतलब correct point में आप लोग देख रहे हैं कि ये कोई भी किसम के pain हो body में उसको दूर करने में मदद करता है peppermint oil है peppermint oil just like teleponda oil ये बहुत अच्छे तरीके से analgesic के तरह काम करता है मतलब body के चितने सारे body में pain होता है body एक जिसको कहते हैं उसको दूर करता है और उसके कारण चितने temperature अगर आता है उसको भी दूर करने में मदद करता है और सूजन को कम करता है not only that इसमें cedarwood है जो जिसका anti-inflammatory property हमेशा याद रखिए शुरू में भी जो बोला था हमारे शरील में जो pain होता है ना दड़द होता है उसका कारण होता है basically सूजन या swelling तो हमारे हर एक oil साथ के साथ जो important herbal oil के बारे में मैंने बात किया herbal ingredients के बारे में बात किया उनका common काम यह है pain से relief provide करना और सूजन या swelling को कम करना और यह oil अगर आप apply करते हैं बहुत जल्द यह हमारे शरील में स्कीम के साथ मिल जाता है तो कैसे आप apply करेंगे आप directly माले जह यह जगा पर आपका pain हो रहा है example दे रहा हूँ यहाँ पर आप direct use कर सकते हैं यह direct आप यहाँ यूज कर सकते हैं और result बहुत जल्द मिलेगा जस्ट आप लोगों पता है कि DP owners के लिए हमारा यह product हम लोग पहले open कर दिये तो दोर तिन DP owners के साथ मेरा बात हुआ है तो उन्होंने feedback दिया है सारे के सारे leaders मुझे feedback दिये हैं कि उन लोगों का जो शरीर में यह musculoskeletal pain वो back pain था then knee pain, elbow pain कि सारे के सारे pain में यह product उन्होंने use किया मतब DP owners और उनको रात बहुत ही बढ़िया product है बहुत अच्छा काम करता है कोई भी pain हो, कोई भी pain उस knee pain हो, back pain हो, wrist pain, knee joint में pain हो रहा है आपके elbow में pain हो रहा है frozen folder जो मैंने बताया कि यहां पे lock हो जाता है उसमें आप यूज़ कर सकते हैं, cervical pain में यूज़ कर सकते हैं, different different arthritis like osteoarthritis या rheumatoid arthritis या gout आप कोई भी pain में आप यूज़ कर सकते हैं, मैं simple तरीके से एक ही बात बताना चाहता हूँ, आपके शरीर में अगर कोई भी दर्द है, आज से वलके अभी से आप लोग ये product यूज़ कर सकते हैं, जिसका नाम है body care will pain oil, बहुत ही बढ़िया product है, सबसे पहले खुद यूज कीजिए, उसके बाद ये product को detail करके, आप share करके, आप कभी भी बढ़ा सकते हैं, जो one pin में